आकाशवाणी Bhopal से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। कोरोना संकट के बाद तेजी से वापसी करेगी देश की अर्थव्यवस्था, अंतर्राष्ट्रीय क्रेडिट रेटिंग एजेंसी का अनुमान। केंद्र ने मंजूर किए प्रदेश को एक हजार दो सौ अस्सी करोड़ रुपए, छब्बीस लाख सत्ताईस हजार ग्रामीण घरों तक नल के जरिए पहुंचेगा पेयजल। प्रदेश में छह हजार आठ सौ से ज्यादा लोग कोरोना को हराकर घर लौटे। पंद्रह जून से पर्यटकों के लिए खुलेगा बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व और Bhopal, उज्जैन, Indore सहित कई जिलों में आज प्री मानसून बारिश। अब समाचार विस्तार से। अमेरिकी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी फिच के अनुसार वर्तमान वित्त वर्ष में गिरावट के बाद भारतीय अर्थव्यवस्था के अगले वित्तीय वर्ष में तेजी से बढ़कर नौ दशमलव पांच प्रतिशत पर पहुंचने की संभावना है। एजेंसी ने आगामी वित्त वर्ष में सकल घरेलू उत्पाद में पांच प्रतिशत की गिरावट का अनुमान व्यक्त किया है। Madhya Pradesh chamber of commerce Gwalior के मानद सचिव डॉक्टर प्रवीण अग्रवाल ने विश्वास जताया है कि आने वाले समय में भारतीय अर्थव्यवस्था तीव्र गति से वापसी करेगी और जो फिच रेटिंग्स ने अनुमान लगाया है उस अनुमान से कहीं ज्यादा ग्रोथ देखने को मिलेगी।
निश्चित रूप से मेरा ऐसा विश्वास है कि ये रेटिंग इससे ज्यादा क्रॉस करेगी। हम भारतीय पूरे हौसले के साथ इस अर्थव्यवस्था को पटरी में लाने के लिए माननीय प्रधानमंत्री NarendraModi जी के नेतृत्व में आगे बढ़ेंगे।
वहीं Indore के अर्थशास्त्री और शिक्षाविद डॉक्टर मंगल मिश्र ने आकाशवाणी से बातचीत में कहा कि पूरी दुनिया के लिए भारत मिसाल पेश करेगा।
इतने भीषण प्रहार को भी मोदी जी के नेतृत्व में हमारी अर्थव्यवस्था ने बड़ी मजबूती से झेला है। अपनी ग्रोथ रेट को माइनस की शंका से कहीं दूर काफी ऊंचाई पर ले जाने की कोशिश में सरकार कामयाब हो गई है।
Malwa chamber of commerce and industries के अध्यक्ष अजीत सिंह नारंग ने कहा है कि निश्चित तौर पर आत्मनिर्भर भारत अभियान का आने वाले वर्षों में अर्थव्यवस्था पर सकारात्मक असर पड़ेगा।
स्वदेशी उत्पादन को बेहतर गुणवत्ता वाले उत्पादन में कन्वर्ट करने की बात कही गई है ताकि आयात के मुकाबले अधिक निर्यात हो और हमारी जीडीपी को मजबूती प्रदान करे।
प्रधानमंत्री NarendraModi ने कहा है कि कोविड के बाद की स्थितियों को देखते हुए देश अब नियंत्रण और निर्देश के दौर से निकलकर प्लग एंड प्ले के दौर में आ गया है। भारतीय वाणिज्य संघ के कोलकाता में आयोजित पिचानवे सालाना सत्र को आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संबोधित करने के दौरान उन्होंने सरकार की जन केंद्रित नीतियों का उल्लेख करते हुए कहा कि अब कड़े फैसले लेने का समय आ गया है ताकि देश में एक प्रतिस्पर्धात्मक और मजबूत घरेलू आपूर्ति श्रृंखला तैयार की जा सके।
आत्मनिर्भर भारत अभियान का सीधा सा मतलब है कि भारत दूसरे देशों पर अपनी निर्भरता कम से कम करे।
हर वो चीज जिसे इंपोर्ट करने के लिए देश मजबूर है, वो भारत में ही कैसे बने, भविष्य में उन्हीं प्रोडक्ट्स का भारत एक्सपोर्टर कैसे बने, इस दिशा में हमें और तेजी से काम करना है।
केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय ने प्रदेश में जल जीवन मिशन के क्रियान्वयन के लिए एक हजार दो सौ अस्सी करोड़ रुपए की मंजूरी दी है। इस राशि से छब्बीस लाख सत्ताईस हजार ग्रामीण घरों में नल कनेक्शन देने की कार्य योजना को मूर्त रूप दिया जाएगा। वर्तमान में तेरह लाख बावन हजार ग्रामीण घरों में पहले से ही नल कनेक्शन के माध्यम से पेयजल उपलब्ध कराया जा रहा है। मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने आज नई दिल्ली में देश के उच्च शिक्षण संस्थानों की वरीयता सूची जारी की। भारत रैंकिंग 2020 नाम की समग्र रूप से जारी इस सूची में आईआईटी Indore तेईसवें स्थान पर, वहीं Bhopal स्थित आईसर चालीसवें स्थान पर है। मंत्रालय ने विषयवार अलग अलग सूचियां भी जारी की है।
ये समाचार आप आकाशवाणी Bhopal से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR News Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या AIR News ऐप पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रदेश में कोरोना संक्रमित लोगों की संख्या दस हजार से ज्यादा हो गई है। हालांकि अच्छी खबर यह है कि इनमें से छह हजार आठ सौ से ज्यादा लोग स्वस्थ होकर घर लौट चुके हैं। राज्य में कोविड नाइन्टीन से उबरने वालों का प्रतिशत अड़सठ दशमलव छह हो गया है। राज्य के पांच जिले अलीराजपुर, हरदा, सिवनी, झाबुआ और सीहोर में पिछले दस दिनों से कोई नया मरीज नहीं मिला है। राजधानी Bhopal के चिरायु अस्पताल से आज तैंतीस मरीजों के स्वस्थ होने पर उन्हें छुट्टी दे दी गई। वहीं नीमच में नौ लोगों ने कोरोनाकीजंग जीती। इन्हें आज विभिन्न कोविड सेंटरों से छुट्टी दी गई। अनूपपुर में आज पांच लोग स्वस्थ होकर घर लौटे। जिले में अब तक बाईस लोग पूरी तरह ठीक हो चुके हैं। वहीं एक्टिव मामलों की संख्या चार है। शाजापुर में आज छब्बीस लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। इस बीच कोरोना से अब तक अछूते रहे निवाड़ी जिले में भी दो मरीजों का पता चला है। होशंगाबाद में सत्रह दिन बाद एक और कोरोना पॉजिटिव मिला है। धार में एक नए मामले के साथ संक्रमितों की संख्या एक सौ बत्तीस हो गई है। कोरोना की इस महामारी के बीच दिव्यांग होकर भी मंदसौर जिले के भानपुरा ब्लॉक के प्रेमपुरिया गांव की आंगनवाड़ी कार्यकर्ता कंचनबाई गायरी कोरोना योद्धा के रूप में अपना फर्ज निभा रही है। आकाशवाणी से बातचीत में कंचनबाई ने बताया कि उन्होंने कोरोना को लेकर लोगों को जागरूक किया, साथ ही रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने वाले त्रिकटु चूर्ण भी बांटे।
जब से कोरोना महामारी आई और लॉकडाउन लगा तब से लोगों को समझाइश दे रही हूँ और लोगों को जागरूक कर रही हूँ। घर घर जाकर हितग्राहियों को पोषण आहार वितरित किया। घर घर जाकर बच्चों व गर्भवती धात्री महिलाओं को सत्तू वितरित किया। बाहर से आए हुए लोगों की जांच कराई एवं उन्हें आयुष विभाग की गोली वितरित की।
कोरोना महामारी के चलते 20 मार्च से बंद उमरिया जिले में स्थित बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व का कोर जोन 15 से 30 जून तक पर्यटकों के लिए वापस खुलने जा रहा है। हमारे संवाददाता ने बताया है कि वर्षा ऋतु के दौरान पर्यटक बफर जोन में भ्रमण कर सकेंगे।
यह जानकारी देते हुए बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व के उप संचालक सिद्धार्थ गुप्ता ने बताया कि 10 से कम व पैंसठ वर्ष से अधिक उम्र वाले पर्यटकों को प्रवेश नहीं देने के साथ कोरोना संक्रमण से बचाव के सभी गाइडलाइनों का पालन गाइड रिसोर्ट संचालकों को अनिवार्य रूप से करना होगा। उमरिया से मैं संतोष गुप्ता।
संकट के दौर में भी बच्चों की सृजनात्मक कला को विकसित करने और उनका उत्साहवर्धन करने के लिए जवाहर बाल भवन द्वारा अनूठी पहल की गई है, जिसमें ऑनलाइन संगीत, चित्रकला, अभिनय, साहित्य, वादन, मूर्तिकला जैसी कलाओं के प्रशिक्षण का लाभ बच्चे ऑनलाइन घर बैठे ले रहे हैं। जवाहर बाल भवन के संचालक उमाशंकर नगाइच ने बताया है कि बच्चों का उत्साहवर्धन करने के लिए राज्य बालश्री प्रतियोगिता आयोजित की जा रही है।
ऐसी विषम परिस्थिति में हमने संकट में सृजन नाम का एक कार्यक्रम प्रारंभ किया है, जिसमें हमारे जवाहर बाल भवन की वेबसाइट के माध्यम से बच्चे पंजीयन करा करके और ऑनलाइन घर बैठे सुरक्षित रहकर विभिन्न कलाओं के प्रशिक्षण में भाग ले सकते हैं।
Jabalpur में 200 से अधिक बच्चों ने अपना पंजीयन करा लिया है। बच्चों को संगीत और ऑनलाइन प्रशिक्षण दे रही डॉक्टर शिप्रा सुल्लेरे ने आकाशवाणी को बताया कि इससे बच्चों की प्रतिभा निखर रही है।
जो भी गतिविधियाँ हम संचालित कर रहे हैं उन्हें अभी हम लोग ऑनलाइन गूगल मीट ऐप के माध्यम से कर रहे हैं। इसके लिए हम लोगों ने ग्रुप बनाया हुआ है और उसमें बच्चों को जोड़कर उन्हें हम आगामी कक्षाओं की सूचना पहले से उनको दे देते हैं।
अब बात मौसम की। राजधानी सहित कई जिलों में प्री मानसून गतिविधियां जारी हैं। Bhopal में सुबह से ही बादल छाए हुए हैं, वहीं कई स्थानों पर बूंदाबांदी भी हुई। मंदसौर से हमारे संवाददाता ने बताया है कि मानसून आने के पहले ही शहर और आसपास झमाझम बारिश का सिलसिला जारी रहा। यहाँ शाम को तेज हवाओं के साथ हुई बारिश से कई इलाकों में पेड़ गिर गए। होशंगाबाद में भी आज दिन भर बादल छाए रहे। डिंडौरी और मंडला में आज दोपहर बाद तेज बारिश हुई। छिंदवाड़ा जिले में अब तक पैंसठ दशमलव एक मिलीमीटर औसत वर्षा हो चुकी है। वहीं रायसेन जिले में चौसठ दशमलव एक मिलीमीटर औसत बारिश दर्ज की गई। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों के दौरान Bhopal, होशंगाबाद, Indore, उज्जैन, Gwalior और चंबल संभागों में गरज चमक के साथ बौछारें पड़ने की संभावना जताई है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मुख्यमंत्री ShivrajSinghChouhan ने आज राज्य के अलग अलग जिलों में सरपंचों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संवाद किया। मंदसौर सांसद सुधीर गुप्ता ने आज जिला चिकित्सालय में कोरोना जांच के लिए लगाई गई टू नॉट मशीन का शुभारंभ किया।
निमाड़ रेंज डीआईजी तिलक सिंह ने आज बड़वानी में पुलिस अधिकारियों की बैठक ली। कोरोना संक्रमण के कारण मुरैना स्थित बैंक ऑफ इंडिया शाखा को अस्थायी रूप से बंद कर दिया गया है। शहडोल के नवनिर्मित मेडिकल कॉलेज में कई विभागों की ओपीडी बढ़ाई गई है। सीहोर जिले में क्वारंटीन नियमों का उल्लंघन करने पर दो हजार रुपये का जुर्माना लगाया जाएगा। राजगढ़ कलेक्टर ने केंद्रीय विद्यालय से ऑनलाइन पढ़ाई के निर्देश दिए हैं। आगरमालवा जिले में फाइनेंस कंपनियों को सशर्त शाखा खोलने की अनुमति दी गई है। बैतूल जिले में 16 जून से 15 अगस्त तक मछली पकड़ने पर प्रतिबंध रहेगा और गुरू पूर्णिमा पर खंडवा जिले में किसी भी तरह के धार्मिक मेले आयोजित नहीं किए जाएंगे। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। कोरोना संकट के बाद तेजी से वापसी करेगी देश की अर्थव्यवस्था, अंतर्राष्ट्रीय क्रेडिट रेटिंग एजेंसी का अनुमान। केंद्र ने मंजूर किए प्रदेश को एक हजार दो सौ अस्सी करोड़ रुपए, छब्बीस लाख सत्ताईस हजार ग्रामीण घरों तक नल के जरिए पहुंचेगा पेयजल। प्रदेश में छह हजार आठ सौ से ज्यादा लोग कोरोना को हराकर घर लौटे। पंद्रह जून से पर्यटकों के लिए खुलेगा बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व और Bhopal, उज्जैन, Indore सहित कई जिलों में आज प्री मानसून बारिश। इस बुलेटिन में इतना ही। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और सुनते रहिए आकाशवाणी। नमस्कार।